एक तरफ पाकिस्तानी महिला सीमा हैदर अपने प्रेमी सचिन से मिलने Pakistan से भारत आ गई, फिर अंजू Pakistan के नसरुल्लाह से मिलने Pakistan चली गई। इन मामलों की चर्चा खत्म ही नहीं हुई थी कि अब एक और मामला सामने आया है, जो इनके जैसा तो है पर थोड़ा सा अलग है। ये मामला है उजमा का, जो 19 साल पहले टूरिस्ट बनकर Lucknow आई और फिर वापस गई ही नहीं। ये पूरा मामला भी काफ़ी दिलचस्प है, चलिए आपको बताते हैं। नमस्कार, मैं हूं प्रेरणा और आप देख रहे हैं ottindia। Uzma के मामले में भारत और Pakistan की बात तो है, अंतर सिर्फ इतना है कि महिला हाल फिलहाल में भारत नहीं आई, वो सालों पहले टूरिस्ट बनकर यहाँ आई थी और अब अपनी दो बेटियों के साथ यहीं पर रह गई। पुलिस को इस मामले में एक्शन लेने में 15 साल लग गए हैं। अब उस महिला को बेटियों समेत जेल भेज दिया गया है। दरअसल मामला ये है कि Pakistan की रहने वाली उजमा की शादी भारत के रहने वाले अब्दुल नासिर से साल 1996 में हुई थी। उजमा नासिर की मौसी की बेटी है। उसके बाद दोनों की दो बेटियां हुईं। उजमा Pakistan रही और नासिर भारत में। शादी के लगभग 8 साल बाद 17 अगस्त 2004 उजमा 65 दिन के टूरिस्ट वीज़ा पर अपनी दोनों बेटियों के साथ भारत आ गई। यहाँ वो Lucknow पहुंची और पति नासिर के साथ रहने लगी। नॉर्मली ये होता है कि जैसे ही वीज़ा की अवधि समाप्त हो जाती है तो अपने देश वापस लौटना होता है, लेकिन उज़मा ने ऐसा नहीं किया। 31 दिसंबर 2004 को वीज़ा की मियाद पूरी होने के बाद भी वो बेटियों को लेकर Pakistan वापस नहीं लौटी और Lucknow में चिन्हट थाना क्षेत्र में जुग्गौर इलाके में पति नासिर और बेटियों के साथ रहने लगी। सालों से वो यहाँ पर अवैध तरीके से रह रही थी, लेकिन पुलिस और खुफिया एजेंसी को कानों कान खबर तक नहीं थी। हाल ही में पुलिस और खुफिया एजेंसी को इस बात की जानकारी लगी कि एक पाकिस्तानी महिला अपनी दो बेटियों के साथ सालों से जुग्गौर इलाके में अवैध तरीके से रह रही है। सूचना मिलने पर Lucknow पुलिस और लोकल इंटेलिजेंस की टीम नासिर के घर जा धमकी। पुलिस को वहां पर पूरा परिवार मिल गया। पूछताछ हुई और पूरी सच्चाई सामने आ गई। इस मामले पर एडीसीपी पूर्वी जोन सैयद अली अब्बास का कहना है कि पाकिस्तानी महिला उज़मा और उसकी दो बेटियों के खिलाफ विदेशी अधिनियम की धारा 14 के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। उन्हें जेल भेज दिया गया है। मामले में आगे की कार्यवाही की जा रही है। इस खबर को सुनकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसी तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब करें ottindia।